अपनी प्रतित्या का पालन करतें के लिए वनवासी जीमन ज़ीद कर दे लिए उनके पास परियात संपत्ती नहीं थी तो उनके वित्मंत्री भाशा ने अपनी साही सुख सुधा को छोग कर अपनी राजा को स्वर्म का धन बच्चीस लाथ रुपए वलाज पूश में 20,000 अ और विवान मांति भूब को आजार टैपाया है कि अब आप सब आजे की तरफ देखिए ये प्राचीन नाम मच्छिन जगड़ा है इस दिले का नेमान महराना को महन करवाया है इस दिले के अंदर 9 मैं 1540 इसमें महराना प्रताब का जर्म गवाया है इस दिले की उजाई समि दिले की दिवान 36 किलोमेटर तक प्हली हुई है इस दिवान का नाम Great War of China के बाद गीति अपायदान पर दर्च है इस दिले के अंदर 360 प्राचीन ने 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 उन मंदिरों में से जग प्रसित महानेव का मंदिर सबसे प्राचीन है कुंबल गर्दिया यहां से 65 किलोमेटर की दूरी पर है क्रिटर अब आप सब पीछे की तरफ देखे ये इस दिश्च मेवान की प्राचीन गाजधानी चित दौर गड़ता है इसी किले के अंदर महारान प्रताब का बच्वन मिलता था इस किले की तलख्यों में महारान प्रताब ने अपने गुरू से शिक्षा कराथ की थी ये किला बारा बर्द बर्द किलोमेटर में ठाला हुआ है इस किले पर जब भी विदेशी आक्रादाओं ने आक्रमाद किया और उस आक्रमाद में तो उनकी खाजा सैनिक पीरगदी को प्राप कर लेते तो उनकी बत्तियां वीरामिनाएं अपने सदीग पती रक्षा करने के लिए जलती हुई अग्दी में गूद प्राणों को होए थे प्रफम जावर तेरा सब तीन इसकी में रानी पत्दी ने सोड़ा हजार स्त्रियों पीरांगनाओं के साथ जावर किया था सिर्थ अल्लाव दिन प्रिक जी के कारूं दूसरा जावर पंद्रा सब पैर्दीस इसकी में गुज्नाप के शासक बादो शाह के प्रफम दिने इरांगनाओं टे साथ किया और तीसरा जावर पंद्रा सब परसर इसमी में जब अक्रव ने जित्ताव दड़बर आक्रमन किया उसी समय रानी खूल पुमरी में साथ बजार इरांगनाओं के साथ जाहर किया फिर भी रखबर का मन नहीं बरा और अंध में पत्लियां करवा कर इन्हें मौत के घांदारा गया है कि लोग्यत विजय स्थम है कीरती स्थम मीरा मंदिर, जैन मंदिर, कालिका माता मंदिर, भामा शाह अलेली, कुम्भा शाम मंदिर, फत्य प्रकाश महल हैं ख्लिक गिलाल यहां से 140 किलोमेटर दूली पर है, ये देखते हुए सदी अधिकी आगे की तरफ चरी प्रकाश मुद्ध शेखित पूज़ा, पर इसका बनार प्रकाशन कर चलाव जो मिखाना करता पर प्रकाशन कर देखोंगे मुद्ध सिन्ह को अपनी छाम मुद्ध को छोड़ कर भागना पता, छाम मुद्ध के अंदर से लूटा हुआ मान, वा अब्रईम खान खाना, जिसकी बेगम आनी खान को बन्दी बनाकर महराना पताफ के साम पेश किया गया तब अमर सिन्ह पर महराना पताफ रोड़ित हुए और कहा जहां से इस नारी को बंदी बनाकर राये हो इसे उने सह सम्मान लबडा कराओ महराना पताफ के आदेश का पालन करते हुए उमर अमर सिन्ह ने उस मुहन नारी को सह समान चाहिए कर पहुचा रहे है इस काहरत महराना पताफ ने अपने किशत्री अगान उत्धर्म का पालन किया और बनाई स्क्रियों को मां प्रेकी और पहुचा जाए यह है महराना पताफ का चरित्र और नेधिक प्लाता का परिच है यह देखते हुए सर्वी रादिती आगे की तप चले तौन गड़ का द्रश्य देखा उसी पिले के अंदर की यह घटना है मेवार की एक ऐसी मां थी जिसने अपने पुत्र का बलिदान देकर राजबंज की रफशा की थी उसमा का नाम पन्ना धाय था पन्ना धाय जाती से गुजर थी वो एक राजकुमार की धायमा थी दूसरी तरफ हाथ में तलवा लिए खड़ा ये बनवीर सिंग एक दासी पुत्र है ये कुमर कुदै सिंग की हत्या करके मिवान की राजबर्दी प्राप्ट करना चाहता था एक रात्री पन्वीर सिंग को मौका मिला वो राजकुमार कुदै सिंग के बड़े भाई विक्रमादित्य सिंग की हत्या करके राजमेही की तरफ आगे बढ़ा इसकी सूचना पन्नाधाई को लग गई कुछ समय तक पन्नाधाई चिंदित हुई तभी पन्नाधाई ने अपने पुत्र चंदन को राजसी कपड़े पहना कर पलन पर सुला दिया और पुदै सिंग को एक टोकरी के अंदर छिपा कर पत्तों से ढख के महल के बाहर निकाल कर गुप्त रास्ते से कुम्भल गड़ भेज दिया बन्वीर सिंग जब तलवाग लेकर राजक्ष में आया तो उसने पन्नाधाई से कड़क आवाज में उदै सिंग के ये पूछा तो पन्नाधाई ने चंदन की तरफ इशारा किया बन्वीर ने चंदन को उदै सिंग समझ कर चंदन की हत्या कर दी और ये समझने लगा कि मैंने राजकुमर उदै सिंग को मार दिया वही राजकुमर बड़े होकर राजा बने और अपने नाम का उदैपुर नगर बसाया जो यहां से 40 किलोमेटर दूर है और नहीं के पुत्र महराना प्रताफ हुए जिन्होंने हल्वी घाटी का युद्ध लड़ा और आज हम लोग उनका इतिहास यहां पर देख रहे हैं ये देखते हुए सभी अतिथी आगे की तरफ चले ये घाटना महराना प्रताफ की वीवता को दशादी है एक समय नर्भक्षी बाग का आतंग आया हुए महराना प्रताफ ने उस गाग का शिकार कर उस बाग को मार डाला ये घाटना महराना प्रताफ की वीवता की प्रती है किर पहला अब आप सब पीछे की तरफ में इस द्रिश्य में देखिए महराना प्रताफ अपनी प्रतिग्या का पानन करते हुए महराना तताप ने प्रतिग्या की थी कि जब तक अपनी मात्र भूमी को शत्रों से मुट्ट नहीं करना लेता तक तक ना तो मैं महलों में रहूंगा ना किसी धातु के पांत्र में दोजन करूंगा प्रति के बिछाने पर सुरूंगा पत्ते ही धोजन के बात रहूंगे जमीन भी इछाना कोगा इस प्रतिग्या का पारण उन्होंने 21 वर्शों तक जंगलों में रहंकर किया ये द्रिश्यत महराना तताप और सुरिख्याथ स्वामी बद्ध गोड़े चितर के उंपिं में रंगा है अन्हादी युद्ध के बाद चेतर गोड़े में 22 पीट के एक बरसाती नाले को पार किया ये उसी समय का द्रिश्य है पास में खड़े महराना प्रताप के छोटे भाई शक्ति सिंग है जो पहले मुगल से ना में थे बाद में वो महराना प्रताप की तरह पाए मांकी मांगी पर अपना घोड़ा महराना प्रताप को दिया